बात जब जनता के सरकार की होगी तब बात हिंदुस्तान की होगी। नमस्कार, मैं हूं यश खुराना और आप देख रहे हैं Punjab Kesari. ना पानी पहुंचा ना कोई योजना पहुंची, तो सिर्फ नेताओं की बातें और आश्वासन। कड़ी धूप में तपता Bundelkhand पानी को तरस रहा है। सत्ता में जा बैठी सरकारों को Bundelkhand की आवाज नहीं सुनाई दे रही, लेकिन फिर भी Bundelkhand सरकारों की कानों में जूरेंगे इसलिए प्रयास कर रहा है। Bundelkhand बूंद बूंद को तरस रहा है, फिर भी चुनावी मुद्दा नहीं है। खैर, aam aadmi party अपने नाम से मिलती जुलती दो पार्टियों से परेशान है। क्या आपको पता है दिल्ली में तीन आप पार्टियां हैं? बताऊंगा सब कुछ तफसील से, लेकिन सबसे पहले देखिए आज की बड़ी खबरें। mayawati को पीएम narendra modi का जवाब, पिछड़ी नहीं अति पिछड़ी जाति का हूं। rahul gandhi ने पीएम पर साधा निशाना, कहा मोदी ने बोला पंद्रह लाख का झूठ। shatrughan sinha ने किया jinnah का गुणगान, बताया congress परिवार का हिस्सा। jinnah की तारीफ से पलटे shatrughan sinha, कहा जुबान फिसल गई थी। bjp प्रत्याशी gautam gambhir के खिलाफ एफआईआर, बिना इजाजत जनसभा करने का आरोप। mayawati बोली नमो नमो कहने वालों की होगी छुट्टी, अखिलेश ने कहा चौकीदार हटाओ। amit shah ने कहा सत्तर साल देश पर राज करने वाली सरकारों ने छीना गरीब का हक। rajnath singh का दावा, bjp की सुनामी में बह जाएगा विपक्ष। विधानसभा चुनाव न कराने पर भड़के उमर, कहा मोदी ने अलगाववादियों के आगे टेके घुटने। श्रीलंका में आतंकियों के खिलाफ सर्च ऑपरेशन में धमाका, चार संदिग्धों समेत पंद्रह की मौत। आज खबरों में कुछ खास है नहीं, सभी एक दूसरे पर आरोप लगाने में व्यस्त हैं। चुनावों का समय जो है, लेकिन सोचा कि एक ऐसी जगह के बारे में बताऊं जहां किसी का ध्यान नहीं है, शायद आपका भी नहीं होगा। ये नाम हर पांच साल में सुर्खियों में तो रहता है, लेकिन फिर भी समाधान का कोई नामो निशान नहीं है। सभी आते हैं, आश्वासन देकर चले जाते हैं। योजनाएं यहां पहुंचते पहुंचते दम तोड़ देती है। मैं बात कर रहा हूं Bundelkhand की। सूखे Bundelkhand की तपती धरती पर कहीं चले जाइए, पानी बड़ा मुद्दा है। न पीने के लिए पर्याप्त पानी है, न सिंचाई के लिए। झांसी के बबीना ब्लॉक का ऐसा ही एक गांव है मथुरापुरा। खेतों में गेहूं की कटाई चल रही है। किसान चुनावी चर्चाओं से दूर उसी में व्यस्त हैं। बताया जाता है कि तीन मंजरों वाला यह इलाका सबसे पिछड़ा है। पीने के लिए पानी नहीं है। कोई मेहमान आ जाए तो पानी पूछने में कतराते हैं। साढ़े छह हजार की आबादी है। पिछली गर्मी में हो हल्ला मचा तो पाइप डालकर व्यवस्था की गई, लेकिन कुछ समय बाद हटा ली गई। खेतों की प्यास बुझाने की भी कोई कारगर कोशिश नहीं नजर आ रही है। पाइपलाइन है नहीं, हैंडपंप या तो सूख गए हैं या खराब पड़े हैं। वोट पड़े जाने के बाद यहां कितना काम होगा मालूम नहीं सरकारों से। गांव का हर एक आदमी परेशान है। 2004 से 2009 बबीना ब्लॉक के गांव में नहर के लिए बड़ा आंदोलन हुआ था।
वर्ष 2009 के लोकसभा चुनाव में नहर नहीं तो वोट नहीं के नारे को लेकर लोग सड़क पर उतर गए थे। इसका लाभ भी मिला। तत्कालीन सरकार यानी कि यूपीए सरकार ने Bundelkhand पैकेज में नहर के लिए धनराशि दी थी। घिसोली, बडोरा, बाघोरा, न्याखेड़ा, सुकूब, मानपुर, संतपुर समेत सत्रह गांव का नहर मिला, पानी पानी मिला था उनको। लेकिन अब भी 40 गांव में नहर नहीं पहुंची है। हालत खराब है। पेयजल की समस्या से झांसी शहर भी अछूता नहीं है। भूजल स्तर गिरने से हैंडपंप सूख गए हैं। साठ सत्तर फीसदी आबादी को पानी के लिए दो तीन से तीन किलोमीटर जाना पड़ता है दूर। इस इलाके में पानी भी यहाँ के लोगों को नसीब नहीं होता, फिर भी यह चुनावी मुद्दा क्यों नहीं है? हमारी सरकारों को इधर ध्यान देना चाहिए। सरकार कहती है देश तरक्की की राह पर है, लेकिन Bundelkhand को तो पानी भी नसीब नहीं हो रहा। बाकी की योजनाओं के बारे में तो छोड़ ही दीजिए। हमारी सरकारों को ध्यान देना चाहिए Bundelkhand पर। जो असली नाम की पार्टी है, अगर उसी के नाम की पार्टी दो और आ जाए तो असली पार्टी परेशान हो जाती है। वोट बैंक का सवाल जो होता है। दिल्ली में तीन आप पार्टी है, क्या आपको पहले पता था इस बारे में? हो सकता है कि आपने नाम ना सुना हो, इसलिए कह रहा हूं कि लोकसभा चुनावों में दिल्ली में aam aadmi party जहां भाजपा और congress से मुकाबला कर रही है, वहीं एक अन्य आप से भी उनका मुकाबला होगा। मिलते जुलते नाम की तीन पार्टियां होने से मुकाबला दिलचस्प हो जाएगा, यानी कि दिल्ली की राजनीति में पूरी तरीके से घमासान मच जाएगा। aam aadmi party की तर्ज पर ही दिल्ली में आपकी अपनी पार्टी भी दिल्ली की सातों सीटों पर लोकसभा चुनाव लड़ रही है। मिलते जुलते नामों को लेकर aam aadmi party के नेताओं में संशय है कि कहीं वोटर मिलते जुलते नाम देखकर असमंजस में न पड़ जाएं और वोट बैंक न खिसक जाए। इसके अतिरिक्त नई दिल्ली सीट पर अंजाम आदमी पार्टी की ओर से भी उम्मीदवार उतारा गया है। यह भी सुनिए, आपकी काम की बात हो सकती है। आपकी अपनी पार्टी की मान्यता को रद्द करने के लिए aam aadmi party की ओर से दिल्ली हाई कोर्ट में याचिका दायर की गई थी। कोर्ट ने पार्टी के चुनाव चिन्ह टॉर्च पर रोक लगाई है, लेकिन पार्टी की मान्यता का मामला चुनाव आयोग पर छोड़ दिया गया है। वर्ष 2013 के दिल्ली विधानसभा चुनाव में aam aadmi party को टॉर्च चुनाव चिन्ह से खासा नुकसान हुआ था। बताता हूं कैसे। दिल्ली की पांच विधानसभा सीटों पर टॉर्च चुनाव चिन्ह को 4000 से अधिक वोट मिले थे। वहीं 15 विधानसभा सीटों पर लगभग 3000 से ऊपर वोट मिले थे। ये काम की बात भी सुन लीजिए। दिल्ली में बसपा ने भी सातों सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़े किए हैं। तीनों निगमों में काम करने वाले सफाई कर्मचारियों के मुद्दे को बसपा के प्रत्याशी जोरों शोरों से उठा रहे हैं। पूर्वी दिल्ली क्षेत्र से निगम सफाई कर्मचारी यूनियन के अध्यक्ष संजय गहलोत चुनाव लड़ रहे हैं। सातों लोकसभा सीटों पर बसपा के प्रत्याशी दिल्ली की प्रमुख राजनीतिक पार्टियों के लिए खासी परेशानी खड़ी कर सकते हैं, इस बात में कोई दोराय नहीं है। दिल्ली लोकसभा चुनाव में कुल अट्ठानवे राजनीतिक दल भाग ले रहे हैं। इनमें तीन राष्ट्रीय दल भाजपा, congress और बसपा शामिल है। वहीं aam aadmi party दिल्ली में अकेला प्रादेशिक दल है। इनके अलावा अन्य चौरानवे राजनीतिक दल भी चुनावी मैदान में हैं। इनमें से अधिकतर पार्टियां चुनावों के समय नजर आती है, यानी कि मौसम के समय जब मौसम आता है तो नजर आ जाती हैं, फिर छुप जाती हैं, समझ नहीं आता, दिखती नहीं।
तो ये थी महत्वपूर्ण खबरें। अब आपको बताता हूं आज का इतिहास, जरा ध्यान से सुनिएगा। इतिहास में 27 अप्रैल का दिन यानी कि आज का दिन कई मायनों में अहमियत रखता है। बताता हूं कैसे। यह दिन कई छोटी बड़ी घटनाओं का गवाह रहा है। इनमें कुछ इतिहास के पन्नों में दर्ज हो गई हैं तो कुछ भुला दी गई हैं। वैसे भारत की मुगल सल्तनत के इतिहास में 27 अप्रैल का खास महत्व है। इस दिन मुगल शासकों से जुड़ी तीन बड़ी घटनाएं इतिहास का हिस्सा बनी। 1526 में 27 अप्रैल के ही दिन, आज के ही दिन यानी कि बाबर ने दिल्ली का तख्तो ताज संभाला था। 1606 में बादशाह जहांगीर ने आज के दिन बगावत पर उतरे अपने पुत्र खुसरो को गिरफ्तार किया था और 1748 में एक बार फिर वह 27 अप्रैल का ही दिन था जब मुगल बादशाह मोहम्मद शाह का निधन हुआ था। 1960 में आज के दिन नई दिल्ली में नेशनल डिफेंस कॉलेज की शुरुआत की गई थी। 1989 में आज के दिन बांग्लादेश में तूफान से 500 लोगों की मौत हो गई थी। अब वक्त हो गया है आपसे विदा लेने का। कल फिर मिलेंगे नई खबरों के साथ, नए इतिहास के साथ, जिसमें हम बात करेंगे आज के Hindustan Ki और आपके सरोकार की। धन्यवाद।